Hello guys, welcome back to my YouTube channel Paravet study with AK. तो आज हम टॉपिक जो हमने आज लिया है वो है breeds of buffalo, breeds of sheep, breeds of goat. तो आज हम इन तीनों की ब्रीड्स के बारे में, इनके physical करेक्टर के बारे में और जो भी फर्दर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस टॉपिक में, तो हम आज उनके बारे में पढ़ेंगे। तो first of all buffalo breeds के बारे में पढ़ते हैं। बुफेलो ब्रीड्स में मुर्रा, भदावरी, जफराबादी, सूरती, नीली रावी जिसको हम पंच कल्याणी भी बोलते हैं, मेहसाना, नागपुरी, ये सब ब्रीडें आती है। इसके साथ ये सब ब्रीड्स आती है। तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल है मुर्रा ब्रीड है हमारे पास। तो मुर्रा ब्रीड ब्रीड का जो नेटिव प्लेस है ये हरियाणा, रोहतक, हरियाणा में रोहतक, जींद, करनाल, हिसार, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के पश्चिम जिले में मिलती है ये ब्रीड, ठीक है। तो physical characteristics इसके क्या है? काला रंग और जेड ब्लैक कलर, सींग छोटे और घुमावदार, गर्दन पतली, पूंछ लंबी व पतली, मतलब इसकी गर्दन भी पतली है, पूंछ लंबी भी होती है और पतली भी होती है। रंग जो होता है, कलर जो होता है वो जेड ब्लैक होता है। दूध उत्पादन प्रति बयान इसका पंद्रह सौ से पच्चीस सौ किलोग्राम। फैट परसेंट इसके मिल्क में होती है सिक्स टू एट। तो नेक्स्ट ब्रीड जो है वो भदावरी है। भदावरी का नेटिव प्लेस जो है वो आगरा है। और physical characteristics characteristics इसके क्या है? तो physical characteristics इसके है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो है तांबे जैसा कलर होता है, सर छोटा, सिंग चपटे होते हैं, चपटे, ठीक है जी, मतलब ग्राउंड नहीं होंगे, चपटे होंगे। और औसत दूध उत्पादन प्रति बयान इसका ग्यारह सौ किलोग्राम नियर अबाउट। और इसके दूध में सबसे ज़्यादा फैट फैट परसेंट प्रेजेंट होती है जो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो हमने लास्ट जो लास्ट वीडियो थी हमारी उसमें हमने पढ़ा था कि गाय गाय में सबसे ज़्यादा फैट परसेंट होती है जर्सी में फाइव पॉइंट फाइव। और अगर बफ में आ जाए कि सबसे बफ में किस ब्रीड में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, बफ की किस ब्रीड में सबसे ज़्यादा दूध में fat present fat percent present होती है, तो आएगा आपका भदावरी में ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो नेक्स्ट ब्रीड जो है वो है जफराबादी। जफ जफराबादी ब्रीड है गुजरात में काठियावाड़ जिला, आप गुजरात भी लिख सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है जी। Physical characteristics इसके है ब्लैक कलर, इसका काला मोस्टली आपको यही आएगा, ब्लैक कलर, ब्राउन कलर, इसमें दो तीन कलर होते हैं, जेड ब्लैक कलर मुर्रा का आएगा, ठीक है। सिंग लंबे तथा कानों के दोनों ओर आएगा, यहाँ पे स्पेस है ना, तो यहाँ आएगा सिंग लंबे तथा कानों के दोनों दोनों ओर झुके हुए और ऊपर की ओर मुड़े हुए, मतलब पहले कानों से नीचे जाएंगे फिर ऐसे राउंड आएंगे सी टाइप नीचे से ऊपर की ओर मुड़े हुए। औसत दूध उत्पादन प्रति बयान इसका हज़ार से बारह सौ किलोग्राम। तो इसके दूध में फैट प्रेजेंट होता है नौ से दस परसेंट। तो इसके बाद है सूरती, नेटिव प्लेस गुजरात, सूरती सूरत, सूरत से गुजरात, ठीक है जी। Physical characteristics इसके है काला बादामी रंग, सिकल शेप्ड हॉर्न, चौड़ी पूंछ के छोर पर सफ़ेद बाल, मतलब इसके पूंछ के नीचे जो टेल एंड पे बाल होते हैं वो वाइट होंगे।
औसत दूध उत्पादन प्रति बयान अठारह सौ किलोग्राम। ये नीली रावी, जिसको हम पंच कल्याणी भी बोलते हैं। नीली रावी को पंच कल्याणी इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस पर पाँच जगह के पे स्पॉट्स होते हैं, वाइट वाइट मार्किंग होती है पाँच जगह पे। तो इसका जो नेटिव प्लेस है वो फिरोजपुर का, फिरोजपुर पंजाब है, ठीक है। इसके फ़िज़िकल करेक्टरिस्टिक्स है, रंग काला या बुरा, या, या ये ब्लैक की होगी या ब्राउन की होगी। इसके शरीर में पाँच जगह पे स्पॉट्स होते हैं, पिंकिश या वाइट मार्किंग बोल सकते हैं उसको। फ़र्स्ट जो पहले एक एक फोरहेड पे होता है, ठीक है जी, एक फेस पे होता है, मजल पे जिसको बोल सकते हैं, एक आँखों के पास होता है अराउंड आइज, और एक लेग्स के, इसके चारों लेग्स के नीचे वाइट होगा, वाइट लेग्स होगी इसकी ना नीचे से खुरों के पास से। और इसके पांचवा जो होता है वो टेल पे होता है। और सबसे कम फैट प्रेजेंट होता है इसके दूध में, जो कि चार परसेंट। मेहसाना नेक्स्ट ब्रीड जो है वो मेहसाना है। नेटिव प्लेस इसका है महाराष्ट्र का जिला मेहसान। अब महाराष्ट्र मेहसाना से याद रखना, मह मह से महाराष्ट्र। Physical characteristics रंग काला या बादामी सेम है ऊपर जैसे ये मिक्स ब्रीड है मेहसाना, सूरती और मुर्रा की। मिल्क मिल्क इसमें प्रति ब्यांत है, जो दूध के उत्पादन प्रति ब्यांत है बारह सौ से पंद्रह किलोग्राम है। तो इसकी कुछ नस्लें हैं ये, और कोई इसमें से छूट गई हो तो इसमें जी ये जो पीडीएफ है इसमें सारा दिया हुआ है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मुर्रा है, ठीक है जी। फैट आपने बता, फैट में इसमें बताया गया six to eight percent fat in milk, long neck है, पंद्रह सौ से पच्चीस किलोग्राम इसका प्रति बयान दूध है। नेक्स्ट है भदावरी, आगरा यूपी की ब्रीड है, सबसे ज़्यादा फैट प्रेजेंट है बारह से चौदह परसेंट, सिकल शेप हॉर्न ग्यारह सौ किलोग्राम प्रति प्रति लैक्टेशन। इसके बाद जफराबादी हमने आई थिंक नहीं पढ़ी है इसमें। गुजरात में काठियावाड़ जिला है, ठीक है, इसमें पढ़ लेना। सूरती, नीली रावी आपको पढ़ा दी है। मेहसाना, ये नागपुरी, ये नागपुरी, अग्रावती, अकोला। नागपुरी आप, ये नागपुर की ब्रीड है, रंग काला, हल्का शरीर, टांगों पर सफ़ेद धब्बे, इसकी टांगों पर भी वाइट स्पॉट्स होते हैं। सिंग लंबे और चपटे, पीछे की ओर झुके हुए और मुड़े हुए, जैसे हमने ऊपर पढ़ा था ना एक ब्रीड में कि इसमें सिंग चौड़े, कानों के साइड से ऊपर की ओर ये है, इसमें जफराबाद में पढ़ा था हमने, दोनों ओर झुके हुए और ऊपर की ओर मुड़े हुए। और इसमें क्या है नागपुरी में, सिंग लंबे चपटे पीछे की ओर मुड़े हुए, मतलब इसके सिंग जो होते हैं पीछे की ओर होते हैं। गर्दन लंबी, पूंछ छोटी, अयन छोटा होता है, ठीक है जी। तो ये हमारी होगी बफेलो की ब्रीड्स। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास ब्रीड्स ऑफ शीप। शीप की ब्रीड्स के बारे में अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। तो ब्रीड्स ऑफ शीप के बारे में हम पढ़ते हैं पहले इंडियन और इंडियन देसी ब्रीड्स और इसमें exotic ब्रीड दोनों पढ़ेंगे। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है शीप ब्रीड में जो हमने, मैंने इसमें मेंशन नहीं कराया है, तो वो आप नोट कर सकते हो। Species called as मतलब जो इसकी ब्रीड की ब्रीड ऑफ़ शिप है, इसकी स्पीशीज़ को हम क्या बोलते हैं? तो इसकी स्पीशीज़ जो called as Ovines O V I N E S ठीक है जी। तो ग्रुप ऑफ़ एनिमल शिप के ग्रुप ऑफ़ एनिमल क्या बोलते हैं? फ्लॉक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो ये आपको एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो नेक्स्ट है एडल्ट मेल एडल्ट मेल को शिप के एडल्ट मेल को क्या बोलेंगे? रैम एडल्ट फीमेल को बोलेंगे E E E W E young one को क्या बोलेंगे? लैम मतलब जो ब, इनके बोलते हैं ना बछड़े पेडू बछड़े मतलब इनके न्यू बॉर्न काफ होते हैं। यंग वन को बोलते हैं लैम जो कास्ट्रेटेड मेल होगा जिसकी कास्ट्रेशन हुई होगी उसको कास्ट्रेटेड और वेदर बोल देते हैं ठीक है जी। कास्ट्रेटेड फीमेल को स्पेड ये तो नॉर्मल है मतलब हर किसी में स्पे ही बोलेंगे इसकी स्पे हो चुकी है। इसकी act of parturition act of parturition को बोलते हैं लैमिंग एक्ट ऑफ़ मेटिंग को बोलते हैं टपिंग। साउंड प्रोड्यूस जो ये साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जैसे बकरे कहते हैं मैं सभी अपनी अपनी साउंड प्रोड्यूस करते हैं, उसको बोलते हैं हम bleat B L E A T meat of sheep को बोलते हैं मटन। इसका गेस्टेशन पीरियड होता है फाइव मंथ्स फाइव डेज़ का। ये सारे पॉइंट्स आपने नोट कर लेने हैं। तो अब हम पढ़ते हैं नेलोरी ब्रीड के बारे में। नेटिव प्लेस इसका है आंध्र प्रदेश, ठीक है। टोलेस्ट शीप है ये, नेलोरी टोलेस्ट शीप है। इस भेड़ से ऊन प्राप्त नहीं होती, मतलब ये ऐसी भेड़ है जिसमें से ऊन नहीं प्राप्त होती। और ये भेड़ है बकरी की तरह दिखती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको क्वेश्चन आएगा इसमें से बन के हंड्रेड वन परसेंट श्योर है। जो भेड़ बकरी जैसे दिखाई पड़ती है, मतलब कि ऐसी भेड़ का नाम बताए जो बकरी के जैसे दिखती है। आपको ये टिक द करेक्ट में आ जाएगा, वन मार्क्स ऑप्शनल में आ जाएगा, फिलअप में आ जाएगा, किसी में भी आ सकता है ये ना। तो नेक्स्ट इसका जो सेकंड है वो है गद्दी ब्रीड। गद्दी का नेटिव प्लेस है Himachal और जम्मू एंड कश्मीर। भेड़ों का आकार छोटा होता है, कान और पूंछ छोटी होती है इसमें। एक से डेढ़ किलो ऊन प्रति साल देती है ये। नेक्स्ट है मांड्या। मांड्या का नेटिव प्लेस है कर्नाटका। स्मॉलेस्ट शीप ब्रीड, अगर स्मॉलेस्ट शीप ब्रीड आएगा तो वो है मांड्या और एक किलो ऊन प्राप्त करती है ये। नेक्स्ट जो है फोर्थ है वो कारकेल है। नेटिव प्लेस इसका है सेंट्रल एशिया। ये एक बहुदेशीय नेशनल, ये मतलब मल्टीपर्पस, बहुदेशीय होता है, मल्टीपर्पस ब्रीड है ये। मतलब जैसे कि इससे ऊन भी प्राप्त होती है, दूध भी प्राप्त होता है, चिकन के लिए, मीट पर्पस के लिए जिसको मटन बोलते हैं, इसके मीट के शीप को मटन के लिए भी यूज़ होती है, ठीक है जी ये। तो नेक्स्ट है exotic breed. Exotic breed इसमें है मेरिनो, ये स्पेन से है, रैम्बुलेट फ्रांस से है, also known as Russian merino भी बोलते हैं रैम्बुलेट को। तो थर्ड वन है इसके साउथ डाउन है, साउथ डाउन इंग्लैंड की ब्रीड है। गुड क्वालिटी ऑफ़ वूल, इसमें से वूल अच्छी प्राप्त, वूल जो है अच्छी प्राप्त होती है साउथ डाउन से। नेक्स्ट है लिस्टर, जो कि इंग्लैंड की ब्रीड ब्रीड है, हैवीएस्ट ब्रीड है। नेक्स्ट फिफ्थ वन है लिनकॉल्न, ये भी इंग्लैंड की ब्रीड है, ये कारपेट टाइप वूल से होती है। नेक्स्ट है कॉरिडेल, ये न्यूजीलैंड की ब्रीड है, क्रॉस ब्रीड है, लिनक्लॉन लिनकॉल्न, लिस्टर और मारिनो की, ठीक है जी। <clears throat> तो ये exotic breed है, क्योंकि ये लर्न नहीं होते, तो इसका एक फॉर्मूला है। तो इसका फॉर्मूला है, मैं आपको फॉर्मूला बता देता, ठीक है जी। सो जा, नीचे हो जा। इसका फॉर्मूला ये M R S L L C, ये फॉर्मूला आप ये अगर मिस्टर एल एल सी, इससे आपको ब्रीड्स का पता चल जाएगा। एम से मैरिनो, आर से रेम्बुलेंट, ठीक है जी। तो एल से लिस्ट लिनकॉल लिंकन, एल से लिस्टर और सी से होगी इसकी कॉरिडेल। तो ये इसको ईजिएस्ट ईजिएस्ट मेथड जिसको हम बोलते हैं इसको लर्न करने का। तो आप इससे वेट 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 वेट, तो ये सबसे ईजी ईजिएस्ट मेथड है इसका, इसकी exotic breed को लर्न करने का। Mister L L C, mister मतलब कि Merino, Rambouillet, Leicester, mister Southdown पहले आएगा, फिर लिस्टर, फिर लिनकॉन, फिर कॉरिडाइल, ठीक है जी। इन सब के बारे में हमने पढ़ना है। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है breeds of goat. First of all एक क्वेश्चन आता है, total number of breeds present in India, मतलब इंडिया में टोटल नंबर ऑफ कितनी ब्रीड्स प्रेजेंट है जो कि रजिस्टर्ड है। नॉर्मली तो बहुत सारी ब्रीड्स है जो हम ह्यूमंस द्वारा बनाई गई है, बट जो रजिस्टर्ड ब्रीड्स है वो कितनी प्रेजेंट है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें ट्वेंटी ब्रीड्स प्रेजेंट है जो कि इंडि-, इंडिया में रजिस्टर्ड है। तो फर्स्ट हम पढ़ते हैं Indian breeds ऑफ गोट के बारे में, जिसमें फर्स्ट है जमुनापुरी, नेटिव प्लेस इसका जमुना और चंबल नदी के बीच का स्थान है। मतलब जमुना नदी और चंबल नदी दो नदियां, उनके बीच के जो भी पड़ता है एरिया उसका है नेटिव प्लेस। तो physical characteristics इसके हैं, यह बकरी सबसे बड़ी नस्ल है, यह बकरी की सबसे बड़ी नस्ल है, मतलब जो गोट की सबसे बड़ी है हाइट की पर्पस से, ड्यूल पर्पस ब्रीड है। ये मिल्क और मीट पर्पस के लिए यूज़ होती है मोस्टली मोस्टली हर उसमें ना ये जो गोट की ब्रीड है, आप इस पर एक पॉइंट ज़रूर ऐड कर सकते हो, ये मीट पर्पस के लिए यूज़ होती है, क्योंकि हर जो ब्रीड है वो ब्रीड नहीं देखते हैं, देखते हैं बकरी बकरा उसको काट दो बेच दो, तो मतलब हर ब्रीड मीट पर्पस के लिए यूज़ होती ही है। तो ये पॉइंट आपका हर किसी में आ ही जाएगा।
ड्यूल पर्पस मोस्टली हर ब्रीड में आएगा, सारी बकरियाँ दूध देती है, एक आधी को छोड़ के। ठीक है जी। तो इसमें जो मेन पॉइंट है, ये बकरी की सबसे बड़ी नस्ल है। It has a Roman nose और पैरेट माउथ मतलब इसकी जो नोज़ और नोज़ है वो रोमन की तरह होती है और माउथ जो इसका फेस का वो है, वो पैरेट की तरह होता है। ठीक है जी। नेक्स्ट ब्रीड है बीटल। नेटिव प्लेस गुरदासपुर पंजाब की ब्रीड है। Physical characteristic it is good dairy type breed मतलब is second to Jamunapari in size and milk production. मतलब एक तरह की जैसे हम बोलते हैं डायरी काउज है, हम गाय रखते हैं दूध पालने के लिए, ठीक है, इसका भी वही है, वो डायरी टाइप है। <coughs> सॉरी, आप इसको दूध के लिए रख सकते हो। ये डायरी टाइप ब्रीड है, उस हाइट में जमुनापुरी से सेकंड नंबर पर आते हैं। इसके बाद है black Bengal, native place West Bengal है इसका, ठीक है। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में this breed is known as excellent mutton and skin quality. मतलब ब्लैक बंगाल अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी ब्रीड में एक्सलेंट मटन मटन और स्किन क्वालिटी होती है, तो ब्रीड का नाम होगा ब्लैक बंगाल। उसमें मतलब ये चिकन मटन पर्पस के लिए हाईएस्ट वो है, मतलब सबसे बड़ी ब्रीड मानी जाती है black Bengal. This is known as a for given birth to twins और ट्रिपल, मतलब ये एक टाइम पे दो और दो से तीन बच्चों को जन्म दे सकती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है दो, दोनों। नेक्स्ट ब्रीड है गद्दी। गद्दी फिर से वही Himachal की ब्रीड है। This breed is known as a Himalayan breed of and found in Chamba, Kangra, Kullu, Bilaspur, Lahaul Spiti, Shimla. मतलब ऊपर के जितने इलाके आप लिख सकते हो, चंबा से लेके कांगड़ा से शुरू हो कांगड़ा, चंबा, आगे फिर कुल्लू, बिलासपुर और लाहौल स्पीति, शिमला। नेक्स्ट पांचवी ब्रीड है चेगू। नेटिव प्लेस कश्मीर में प्रेजेंट होती है या फिर ये लाहौल स्पीति में होती है। It is used for pashmina production. तो मतलब ये पाशिमा प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती है। ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि कौन सी ब्रीड पाशिमा प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती है, तो वो आएगी चेगू। दो तीन ब्रीड्स और भी आप उनके बारे में पढ़ सकते हो, ठीक है जी। नेक्स्ट है Changthangi. Native place Ladakh Ladakh and Lahaul Spiti. Physical breed is also known as Pashmina. इस ब्रीड को पाशिमा भी बोलते हैं। Due to its ability to produce longer pashmina on sides and shoulder, मतलब इसके साइड्स पे और शोल्डर पे, मतलब इसके एक तो मोडो के पास और साइड्स, दोनों साइडों में पाशिमा प्रोड्यूस होता है। तो इसके बाद कुछ ब्रीडें हैं जिनको आप याद रख सकते हो, बारबारी, मेहसाना, सुरती, सिरोही, ये बफ में ब्रीड्स होती है इसमें से एक दो, और इसकी भी है गोट की। तो नेक्स्ट टॉपिक है इसका exotic breeds ऑफ गोट्स, मतलब मतलब कि बकरी की जो विदेशी नस्लें हैं रजिस्टर्ड, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो ये हमारे पास छः नस्लें हैं। एल्पाइन, एल्पाइन जो है ब्रीड ऑफ फ्रेंच है। अंगोरा भेड़ जैसी दिखाई देने वाली बकरी, ये भी भेड़ जैसी दिखाई देती है। और एक और पिछले उसमें हमने क्या पढ़ा था, जो भेड़ बकरी जैसे दिखाई देती है वो थी Nelore, sheep of breed of sheep में। और अब इसमें क्या है, <coughs> ब्रीड ऑफ गोट्स में कि अंगोरा जो है भेड़ जैसी दिखाई देती है, वो ये बकरी है। तो नेक्स्ट फोर्थ है इसमें Anglo Nubian, it is also known as Jersey of goats. मतलब ये सबसे ज़्यादा दूध, इसके दूध में सबसे ज़्यादा फैट होता है, ठीक है जी, क्योंकि जर्सी में सबसे ज़्यादा फैट होता है, तो ये जर्सी ऑफ गोट्स है, गोट की है। तो फिफ्थ है Toggenburg, breed of Switzerland. Sixth है न्यूबियन, सूडान की ब्रीड है ये। तो इसको याद रखने का, क्योंकि इसमें से ज़्यादा पूछा जाता है, सिर्फ नाम नाम exotic breed के नाम पूछे जाते हैं, वाइवा में पूछ लेते हैं। <coughs> या ये इसमें सेकंड जमाना है जो अंगोरा भेड़ जैसे दिखाई देने वाली बकरी, उसमें आपको ऑप्शनल में पूछा जाएगा क्वेश्चन ना, तो ये ऐसे है। तो इसको अभी इसको लर्न करने का भी एक सिंपल तरीका है, इसको भी आप एक फॉर्मूले की तरफ से लर्न कर सकते हो। एक मिनट, कि जैसे कि ये है अल्पाइन अंगोरा एंग्लोबियन, तो इसका बन जाता है जो फॉर्मूला बनता है ए थ्री टी एन। हाँ एक मिनट, वन टू थ्री, एक ब्रीड इसमें मिस है शायद, एक मिनट रुकना। हाँ एक ब्रीड इसमें मिस हो गई है, तो आप नोट कर लेना। इसका जो फॉर्मूला बनता है, एक minute, A three T N S, A से अल्पाइन, ए थ्री मतलब ए तीन बार आएगा, अल्पाइन अंगोरा एंग्लोबियन, टी से टोगेनबर्ग, एन से न्यूबियन सूडान की ब्रीड है। और इसमें जो और इसमें जो लास्ट आएगी वो है सैनमन। जो लास्ट ब्रीड है इसमें है Saanen, S A double N E N, S A double N E N, ठीक है जी। ये इसकी जो सिक्स ब्रीड है इसमें एक मिस हो गई है, सॉरी उसके लिए। तो सैनन है, सैनन ब्रीड है ये, तो इसको बोला जाता है मिल्क क्वीन ऑफ गोट, मतलब गोट की इसको मिल्क क्वीन बोला जाता है, इसके सबसे ज़्यादा दूध प्रेजेंट होता है, ठीक है जी। तो ये आपका टॉपिक हो गया, आज हमने कवर कर लिया ब्रीड्स ऑफ Buffalo, breeds of sheep, breeds of goat. तो आज हमारा ये वाला टॉपिक हो गया कंप्लीट। तो नेक्स्ट वीडियो हमारी आ जाएगी एक आधे दिन में, तो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे हाउसिंग सिस्टम ऑफ कैटल या डायरी एनिमल के हाउसिंग सिस्टम के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के, अपने फ्रेंड सर्कल ग्रुप में जिस जिसको भी वेटनरी फार्मा की स्टडी करनी है तो उनके साथ शेयर करें, ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्लास अगर किसी को ट्यूशन है, ट्यूशन लेनी है या कोई भी किसी उसमें दिक्कत आ रही है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या फिर मैसेज कर सकते हैं। अगर ट्यूशन लेनी है तो शाम को आठ बजे का ट्यूशन का टाइम होता है, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं क्लासेस। Thank you.